नमस्कार दोस्तों, संदीप यादव जी के गुरु यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अपन बात करेंगे आज एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं और वो चैप्टर है राज्य सरकार। देखो, अपने राजस्थान पुलिस कांस्टेबल, पटवार, रिट, इन सभी में राज्य सरकारों से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो राज्य State Government से संबंधित, तो यहाँ से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर अपन शुरू करने वाले हैं आज। तो जितने भी विद्यार्थी हैं उन सबसे अनुरोध है कि वो नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार शेयर ज़रूर कर दिया करो आप, ठीक है भैया। तो देखो, सुनो ध्यान से, शुरू करते हैं अपन State Government, राज्य सरकार। सबसे पहले पूछ लेते हैं आपसे कि राज्य सरकार है, इसका जो वर्णन है वो संविधान के, संविधान के कौन से भाग में किया गया। तो सबसे पहले ये चीज समझो, क्लियर। तो आप क्या कहो, संविधान के भाग 6 में अनुच्छेद 152 से लेकर 237 तक का जो संबंध है वो राज्य सरकार से है। पहली बात आपको समझ में आ गई है, क्लियर। तो क्वेश्चन में पूछे आपसे कि राज्य सरकारों के बारे में वर्णन संविधान के कौन से भाग में किया गया है, क्या कहोगे, संविधान के भाग 6 में अनुच्छेद 152 से लेकर 237 तक। यहां से क्वेश्चन ऐसे भी बना देता है कि संविधान के कौन से भाग को राज्य का संविधान कहते हैं, तो क्या कहोगे, संविधान के भाग 6 को राज्यों का संविधान भी कहते हैं, क्लियर। अब देखिए दोस्तों, जिस तरह से केंद्र में, केंद्र में संसदीय, संसदीय शासन प्रणाली अपनाई गई है, उसी तरह से राज्यों में भी संसदीय शासन प्रणाली अपनाई गई है। और ध्यान रखना, अपने संविधान में ये जो संसदीय शासन प्रणाली है ये कौन से देश के संविधान से ली गई है, क्या कहोगे, ब्रिटेन के संविधान से ली गई है, क्लियर। अब देखिए दोस्तों, जिस तरह से केंद्र सरकार को तीन भागों में बांटा गया है, उसी तरह से यदि मैं राज्य सरकार का विभाजन करता हूं तो इसे भी तीन भागों में बांटते हैं। वो तीन भाग कौन-कौन से हैं, ध्यान से सुनना। एक तो व्यवस्थापिका, दूसरी कार्यपालिका और तीसरी न्यायपालिका। क्लियर? तीन भागों में बांटा गया। अब देखो, यदि मैं व्यवस्थापिका की बात करता हूं तो व्यवस्थापिका में एक तो आता है राज्यपाल, क्लियर, दूसरा विधान सभा और तीसरा विधान परिषद। क्लियर? तो व्यवस्थापिका के तीन अंग हैं राज्य की व्यवस्थापिका के, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। अब विधान परिषदें हैं ये सभी राज्यों में नहीं है, सभी राज्यों में नहीं है। क्लियर? प्रत्येक राज्य में एक विधानसभा होगी, हर राज्य में एक एक विधानसभा है, लेकिन राज्यों में विधान परिषदें सभी में नहीं है। वर्तमान में भारत में केवल छह राज्यों में विधान परिषद है। क्लियर? और वो छह राज्य कौन-कौन से हैं? एक तो उत्तर प्रदेश, एक बिहार, एक महाराष्ट्र, एक कर्नाटक, एक आंध्र प्रदेश और एक तेलंगाना। कितने राज्यों में विधान परिषदें हैं? छह राज्यों में। तो जिन राज्यों में विधान परिषद है तो वहाँ पर वहाँ का विधानमंडल कितने सदनात्मक हो जाता है? दो सदनात्मक। और जिन राज्यों में विधान परिषदें नहीं है वहाँ का विधानमंडल है वो एक सदनात्मक। तो हमारे राज्यों में राज्यों का विधानमंडल है वो एक सदनात्मक भी है और द्विसदनात्मक भी है। लेकिन हमारे देश में जो केंद्रीय विधानमंडल है जिसे हम संसद के नाम से जानते हैं वो द्विसदनात्मक है। जैसे संसद है जो केंद्रीय विधानमंडल है उसमें भी व्यवस्थापिका में तीन ही चीज, तीन ही अंग आते हैं, एक तो राष्ट्रपति, एक लोकसभा और एक राज्यसभा। और उसी तरह से राज्यों के विधान मंडल है उसमें भी ये तीन अंग। ठीक है, अब देखो दोस्तों यहाँ से एक करंट जीके का क्वेश्चन बनता है आंध्र प्रदेश को लेकर। आपसे पूछ ले, हाल ही में कौन से राज्य ने अपनी विधान परिषद को भंग करने का प्रस्ताव पारित किया है? तो आप क्या कहोगे? आंध्र प्रदेश ने। जनवरी 2020 में, जनवरी 2020 में आंध्र प्रदेश की जो विधानसभा है उसमें उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले सदस्य 133 सदस्यों ने इस पक्ष में मत किया कि राज्य की विधान परिषद है वो समाप्त की जानी चाहिए। हालांकि ये समाप्त कब होगी? अब राज्य के विधानसभा ने तो ये प्रस्ताव पारित कर दिया, ये पारित होने के बाद जाएगा ये संसद में, क्लियर। और संसद के यदि दोनों सदन, दोनों सदन बहुमत के साथ इसे पारित कर दें तो फिर उस राज्य की विधान परिषद को समाप्त कर दिया जाएगा। तो राज्य आंध्र प्रदेश की विधानसभा ने पारित कर दिया है। अब ये कहाँ पर लंबित है मामला? संसद में लंबित है। जब संसद के दोनों सदन इसे पारित कर देंगे तो यहाँ की विधान परिषद समाप्त हो जाएगी। फिर देखो राज्य की जो कार्यपालिका होती है उसमें कौन-कौन होते हैं? उसमें राज्यपाल होता है, मुख्यमंत्री होता है, मंत्री परिषद होती है और महाधिवक्ता। कौन होता है? महाधिवक्ता। क्लियर। ये राज्य की कार्यपालिका के अंतर्गत होते हैं। इसी तरह से राज्य की जो न्यायपालिका होती है उसमें उच्च न्यायालय और इसके अधीनस्थ न्यायालय आ जाते हैं। क्लियर। तो सबसे पहले अपन व्यवस्थापिका पढ़ेंगे, राज्य की व्यवस्थापिका। और राज्य की व्यवस्थापिका के तीन अंग होते हैं, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। तो आज की क्लास में अपन पढ़ने वाले हैं राज्यपाल के बारे में। क्लियर दोस्तों? तो ध्यान से सुनते चलो, समझते चलो, एक एक बात को बड़े आसानी से बात समझ में आ जाएंगे। ऐसा कोई इश्यू नहीं है कि जो बात आपको समझ में ना आए, क्योंकि बड़े आसानी से बड़े आराम से अपन इन बातों को आपको समझाते हुए चलेंगे तो बात बहुत इजी तरीके से समझ में आ जाएगी। अब देखो सुनो, अपन किसकी बात कर रहे हैं? राज्यपाल के। क्लियर। राज्यपाल होता है ये राज्य का प्रथम नागरिक होता है। तो राज्य का प्रथम नागरिक कौन होता है? राज्यपाल। ये राज्य का सबसे बड़ा संवैधानिक पदाधिकारी होता है। तो राज्य का सबसे बड़ा संवैधानिक पदाधिकारी भी कौन होता है? राज्यपाल होता है। क्लियर? अब देखो, संविधान का अनुच्छेद एक सौ तिरपन, क्योंकि अनुच्छेद एक सौ बावन के अंतर्गत तो अपने भारत में जितने राज्य हैं उन सभी राज्यों का वर्णन किया गया है। और अनुच्छेद एक सौ तिरपन में क्या कहा गया है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा। तो ध्यान से सुनना, राज्यपाल के पद का सर्जन कौन से अनुच्छेद के तहत किया गया है? अनुच्छेद एक सौ तिरपन। अनुच्छेद एक सौ तिरपन में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा। क्लियर? लेकिन देखो दोस्तों, सातवें संविधान संशोधन, और ये सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। इस सातवें संविधान संशोधन में क्या कहा गया कि एक राज्यपाल है वो दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। क्लियर? तो ध्यान रखना इन बातों का। कौन से संविधान संशोधन के तहत ये कहा गया है कि एक राज्यपाल है वो दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है? क्या कहोगे? सातवें संविधान संशोधन के तहत। और ये कब हुआ था? उन्नीस सौ छप्पन में। अब सुनो, इसी अनुच्छेद एक सौ तिरपन, अनुच्छेद एक सौ तिरपन इसका भाग तीन में एक बात कही गई है, और वो बात ये कही गई है कि उस राज्य का जो राज्यपाल होगा उस राज्यपाल को वेतन है वो उस राज्य की संचित निधि से मिलेगा। कहाँ से मिलेगा? उस राज्य की संचित निधि से। अब देखो ध्यान से, राज्यपाल है ये संवैधानिक पदाधिकारी है, और संवैधानिक पदाधिकारियों के वेतन भत्तों का जो वर्णन है वो संविधान की अनुसूची दो में किया गया है। तो देखो इनको कितना वेतन भत्ता मिलेगा ठीक है, इन सब का वर्णन तो अनुसूची दो में किया गया है, लेकिन कहाँ से मिलेगा राज्यपाल को, ये संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन के भाग तीन में कहा गया है कि राज्यपाल को वेतन भत्ते उस राज्य की संचित निधि से मिलेंगे। अब देखो दोस्तों, यहाँ पर ने एक बात की है कि एक राज्यपाल है वो दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। तो अब यदि वो दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो गया तो उसको जो वेतन मिलेगा वो वेतन कहाँ से मिलेगा? क्लियर? तो पहली चीज तो ये सुनना कि वर्तमान में राज्यपाल का जो वेतन है वो तीन लाख पचास हजार रुपए है, यानी कि साढ़े तीन लाख रुपए वेतन दिया जाता है राज्यपाल को। ये 2018-19 के बजट में उस समय बढ़ाया गया था। तो ध्यान से सुनना, यदि कोई राज्यपाल दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल है तो किस राज्य की संचित निधि से उसे कितना वेतन मिलेगा, इसका निर्धारण है वो राष्ट्रपति करेगा कि उस राज्य की संचित निधि से तो इतना दिया जाएगा और उस राज्य की संचित निधि से इतना जाएगा। ये निर्धारण कौन करेगा? राज्यपाल। और ध्यान रखना, राज्यपाल के वेतन भत्तों का निर्धारण करने का अधिकार, जैसे अभी साढ़े तीन लाख रुपए मिल रहे हैं या पहले एक लाख दस हजार रुपये मिलते थे, तो ये निर्धारण कौन करता है? तो क्या कहोगे, संसद द्वारा राज्यों के राज्यपालों का वेतन भत्ता है वो निर्धारित किया जाता है। तो यहाँ से कई तरह के क्वेश्चन आपके सामने बन के आए हैं और वो क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। अनुच्छेद एक सौ तिरपन के बाद मैं बात करता हूँ आपसे अनुच्छेद एक सौ चौवन। अनुच्छेद एक सौ चौवन, देखो अनुच्छेद एक सौ चौवन में क्या कहा गया है, बात को समझने की कोशिश करना। अनुच्छेद एक सौ चौवन में कहा गया है कि राज्य की, राज्य की कार्यपालिका की समस्त शक्तियां, समस्त शक्तियां राज्यपाल में निहित होंगी। यानी कि संवैधानिक दृष्टि से राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होगा? राज्यपाल होगा। राज्य का समस्त संवैधानिक कार्य है वो राज्यपाल के नाम पर ही होता है। तो कौन से अनुच्छेद के तहत राज्य की कार्यपालिका की समस्त शक्तियां राज्यपाल को सौंपी गई है? अनुच्छेद एक सौ चौवन के तहत। लेकिन दोस्तों व्यवहार में व्यवहार में इन शक्तियों का प्रयोग, शक्तियों का प्रयोग है वो मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री प्लस में मंत्री परिषद द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद। क्योंकि हमारे संविधान में साथ-साथ ये भी लिखा है कि राज्य की कार्यपालिका की समस्त शक्तियों का प्रयोग राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद की सलाह पर करेगा। क्योंकि इसमें साफ से साफ साफ लिखा हुआ है कि राज्य की कार्यपालिका मुख्य सॉरी राज्यपाल को उसके कार्यों में सलाह देगी और उसी की सलाह के अनुसार ये कार्य करेगा। तो दोनों चीज़ें दो अनुच्छेद हो गए हैं, एक सौ तिरपन और एक सौ चौवन। एक सौ चौवन के बाद अपन बात करेंगे अगला अनुच्छेद एक सौ पचपन। तो यहाँ से चीज़ें समझते हुए आगे बढ़ते चलो, बहुत इजी तरीके से बातें आपको समझ में आ जाएंगी। तो अभी अपन बात करने वाले हैं नेक्स्ट अनुच्छेद की। आप लोग हैं नोट्स बनाने की कोशिश करो, लिखने की कोशिश करो। जब आप उन चीज़ों को लिखोगे तो ज़्यादा अच्छे तरीके से वो बातें आपको याद भी होंगी और समझ में भी आएंगी। अब दोस्तों इसके बाद अपन बात करते हैं अनुच्छेद एक सौ पचपन। देखो अनुच्छेद एक सौ पचपन का संबंध किससे है, तो आप क्या कहोगे? राज्यपाल की नियुक्ति। क्लियर? तो अनुच्छेद एक सौ पचपन में क्या कहा गया है? राज्यपाल की नियुक्ति। तो ध्यान रखना, राज्यपाल की पद पर नियुक्ति होती है, उनका निर्वाचन नहीं होता है। क्लियर? और राज्यपाल की जो नियुक्ति है वो किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति द्वारा। राष्ट्रपति है वो राज्यपाल की नियुक्ति है वो किसकी सलाह पर करता है? प्रधानमंत्री प्लस में मंत्री परिषद की सलाह पर करता है। किसकी सलाह पर करता है? प्रधानमंत्री व मंत्री परिषद की सलाह पर। यहाँ पर दो बातें ध्यान में रखता है, ध्यान रखना, जब राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति द्वारा तो सबसे पहले वो वह व्यक्ति, वह व्यक्ति उस राज्य का नागरिक नहीं होना चाहिए। पहली चीज़ तो ये ध्यान में रखी जाती है कि वो व्यक्ति उस राज्य का नागरिक नहीं होना चाहिए जिस राज्य का उसे राज्यपाल बनाया जा रहा है। और दूसरी बात ये ध्यान में रखनी होती है कि राष्ट्रपति उस राज्य के मुख्यमंत्री से इस बारे में परामर्श करेगा कि संबंधित व्यक्ति को आपके राज्य का राज्यपाल बनाया जा रहा है। क्लियर दोस्तों? तो ये राज्यपाल की नियुक्ति को अनुच्छेद एक सौ छप्पन, तो ये बात तो अपन ने पचपन में की, अभी बात करें अनुच्छेद एक सौ छप्पन। अनुच्छेद एक सौ छप्पन में क्या कहा गया है? राज्यपाल का कार्यकाल। अब सुनना इस, इस बारे में ध्यान सुनना। राज्यपाल का कार्यकाल है वो सामान्यतः पाँच वर्ष। कितने वर्ष है? पाँच वर्ष। लेकिन वास्तव में राज्यपाल है ये राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बना रह सकता है। क्लियर? तो ध्यान रखना, सामान्य कार्यकाल कितना है? पाँच वर्ष है। अब ध्यान से सुनना, कोई भी राज्य का राज्यपाल उस समय तक पद पर बना रहेगा जब तक उसकी जगह उसका उत्तराधिकारी नियुक्त नहीं कर दिया जाता है। जब किसी दूसरे को राज्यपाल नियुक्त कर दिया जाता है उसके बाद वो अपना पद छोड़ता है। लेकिन यदि राज्यपाल त्यागपत्र देना चाहे तो वो त्यागपत्र किसे देगा? राष्ट्रपति को। तो राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? राष्ट्रपति को। एक बात ध्यान में रखना, संविधान में राज्यपाल को पद से हटाने का कोई प्रावधान नहीं है, किसी तरह का कोई प्रावधान नहीं किया गया है। ठीक है, यह अनुच्छेद एक सौ छप्पन की बात की। अब देखो मैं बात करता हूं अनुच्छेद एक सौ सत्तावन। अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में कहा गया है राज्यपाल की योग्यताएं। अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में किसकी बात की है? योग्यताएं। अब देखो राज्यपाल के लिए योग्यताएं, एक तो वो भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु है वो पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। फिर वही सामान्य है, वो पागल और दिवालिया नहीं होना चाहिए, वो विधानसभा सदस्य बनने की योग्यताएं रखता हो, ये सब योग्यताएं होंगी राज्यपाल पद के लिए। ठीक है, फिर देखो अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन, अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन में राज्यपाल पद के लिए शर्तें, और शर्तों में यही कहा गया है कि वो संसद या किसी राज्य की विधानसभा का सदस्य नहीं होना चाहिए या किसी राज्य के विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए, और यदि है तो उसे त्यागपत्र देना होगा और वो किसी लाभ के पद पर ना हो। ये राज्यपाल पद के लिए शर्तें हैं, ठीक है। और अनुच्छेद 159, एक सौ उनसठ में कहा गया है राज्यपाल को, राज्यपाल को शपथ, राज्यपाल को शपथ कौन दिलवाता है? तो ध्यान रखना, राज्यपाल को शपथ संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा, जिस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जाएगा उस राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा शपथ दिलवाई जाती है। और यदि मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो उनके बाद जो भी वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा वो राज्यपाल को शपथ दिलवाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ तो अपन ने बात की है राज्यपाल के पद को लेकर, उसकी योग्यताएं, उसका कार्यकाल, उसकी संवैधानिक स्थिति, क्लियर। इसके बाद नेक्स्ट क्लास में जो अपन बात करने वाले हैं वो बात करेंगे राज्यपाल की शक्तियाँ, कि उसके पास वास्तव में क्या पावर है। वैसे आपने पढ़ा होगा कि राज्यपाल के बारे में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि वो गाड़ी का पांचवा पहिया है, क्लियर। और राज्यपाल के पद के बारे में सरोजनी नायडू ने कहा था कि राज्यपाल सोने के पिंजरे में बंद एक चिड़िया के समान है, क्लियर। तो इस तरह से राज्यपाल के बारे में कहा गया है, लेकिन फिर भी इनका अपने आप में एक बहुत बड़ा संवैधानिक महत्व है। यहाँ पे एक क्वेश्चन और बनता है, ध्यान रखना। देखिए दोस्तों, राज्यपाल की जो नियुक्ति है, राज्यपाल की नियुक्ति है उससे संबंधित जो प्रावधान है वो कनाडा के संविधान से लिया गया है। ध्यान रखना इस बात का, राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित, यहाँ अनुच्छेद 155 में अपन ने बात की राज्यपाल की नियुक्ति, तो राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित प्रावधान है वो कौन से देश के संविधान से लिया गया है? कनाडा के संविधान से लिया गया है। क्लियर दोस्तों, धन्यवाद।